Hello everyone, my name is Aamir. I am a commodity analyst at Choice Broking. Welcome you all in yet another video of Commodity Outlook. इस वीडियो में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे Commodity के मार्केट आउटलुक के बारे में, कौन सी Commodity में हम इस वीक में कैसा मार्केट ट्रेंड एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में डिटेल डिस्कशन करेंगे। So let's start the video. So first of all we will start with bullions commodity and we will talk about gold future first. Gold future में लास्ट वीक 59,800 से लेके 60,600 की टाइट रेंज में मार्केट मोमेंटम हुआ था। On the other side COMEX gold 2000 dollar के लेवल के नीचे सेटल हुआ था। यूएस बॉन्ड यील्ड्स में दो वीक से हाईएस्ट लेवल पे है, जिसकी वजह से गोल्ड प्राइस में हमें ड्रॉप दिखने को मिला था। चाइना के positive economic expansion data, retail sales में 10.6% के राइज और डॉलर इंडेक्स में अपराइज के चलते गोल्ड प्राइस में डिक्लाइन देखने को मिला था लास्ट वीक में। डेली चार्ट्स पे देखें तो गोल्ड प्राइस राइजिंग चैनल में ट्रेड कर रहा है और प्राइस रेजिस्टेंस लाइन से रिवर्स हुआ है राइजिंग चैनल के। एमएससीडी इंडिकेटर पे नेगेटिव हिस्टोग्राम के साथ हमें एक बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिला है लास्ट वीक में। सो ओवरऑल एक डाउनसाइड करेक्शन एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम गोल्ड में। मेजर सपोर्ट रहेगा 50 EMA level पे, विच इज प्लेस्ड एट 58,500 और रेजिस्टेंस रहेगा 60,700 के लेवल पे। So now we will talk about silver. COMEX silver ने कंटिन्यूस चार वीक में चल रही बुलिश रैली के बाद एक पोज लिया हुआ, प्राइस ने 25 डॉलर्स के अराउंड करेक्ट हुआ है कॉमेक्स सिल्वर में। MCX silver back and forth momentum के बाद 74,654 पे क्लोज हुआ था लास्ट वीक में। टेक्निकल इंडिकेटर पे नेगेटिव ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, जिसमें लोअर सपोर्ट लेवल से सिल्वर में बाइंग करी जा सकती है, लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। इमीडिएट सपोर्ट लेवल है 23% के फिबोनाची लेवल पे, फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल पे, विच इज प्लेस्ड एट 73,800। गोल्ड की तरह सिल्वर में भी बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिला है एमएससीडी पर और यहाँ पे भी नेगेटिव हिस्टोग्राम बन रहे हैं। सो मेजर सपोर्ट रहेगा 50 EMA level पे, विच इज प्लेस्ड एट 70,800 और की रेजिस्टेंस रहेगा 75,950 के लेवल पे। So further in this video we will talk about base metal counters and we will discuss about copper. MCX copper में 4% के डिक्लाइन के बाद लास्ट वीक 757.25 पे क्लोजिंग आई थी। Weaker US economic data, lower Chinese demand और डॉलर इंडेक्स में अपसाइड करेक्शन के चलते कॉपर में डाउनफॉल देखने को मिला था। ओवरऑल प्राइस डेली चार्ट पे राइजिंग चैनल में ट्रेड कर रहा है और प्राइस लास्ट वीक 50 EMA के बिलो क्लोज हुआ था। इमीडिएट सपोर्ट लेवल है 100 EMA के लेवल पे, विच इज प्लेस्ड एट 752। अगर ये लेवल क्रॉस होता है तो हमें एक डाउनसाइड फॉल देखने को मिल सकता है कॉपर में टुवर्ड्स 745 and 735। So at last we will discuss about energy counters and will start with crude oil. Crude oil के चार वीक के कंसेक्यूटिव पॉजिटिव मोमेंटम के बाद लास्ट वीक करेक्शन लिया है और प्राइस 69.8 पे क्लोज हुआ है।
ओपेक प्लस की प्रोडक्शन कट के अनाउंसमेंट के बाद प्राइस में बुलिश रैली देखने को मिली थी। डेली चार्ट पे प्राइस 6850 के लेवल से फॉलिंग चैनल में डाउन साइड मोमेंटम कर रहा है और लास्ट वीक में 50 EMA के लेवल पे क्लोज हुआ था। अगर प्राइस डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा 6170 और 5900 के लेवल पे। की रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 200 EMA level पे which is placed at 6640। Daily chart पे MACD का बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिल रहा है which suggest a downfall in a crude oil. So last but not the least, we will discuss about natural gas. Back and forth momentum के बाद नेचुरल गैस का प्राइस लास्ट वीक क्लोज हुआ था 183.10 पे। नाइमेक्स एनजी फ्यूचर का प्राइस दो डॉलर के अबव ट्रेल कर रहा है। एनजी का प्रोडक्शन सप्लाई काफ़ी फ्लक्चुएट कर रहा है because of pipeline maintenance in US. Daily chart पे ट्रेंड के बॉटम में हमें ग्रामोफोन पैटर्न देखने को मिल रहा है, ग्रामोफोन पैटर्न डेवलप हो रहा है। अगर ये रेजिस्टेंस लाइन का ब्रेकआउट आता है तो हमें लोअर सपोर्ट के एसेंस से लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं नेचुरल गैस में। इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल है 197 पे। अगर ये लेवल ब्रेक थ्रू होता है तो नेक्स्ट हर्डल रहेगा 50 EMA का level which is placed at 206। Down side पे की सपोर्ट लेवल रहेगा 177 और 163.50 पे। So that's it for today's guys, this is the outlook video for commodity for this week. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ये आउटलुक वीडियो को शेयर करिए और ऐसे ही इंटरेक्टिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.
Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.